NEET परीक्षा के परिणाम को लेकर के पूरे देश में हंगामा मचा हुआ है। छात्र लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, सड़कों पर उतर रहे हैं। छात्रों का आरोप है कि परीक्षा में बड़े पैमाने पर धांधली की गई है, जिसकी वजह से परीक्षा को दोबारा कराया जाना चाहिए। इसी दौरान सुप्रीम कोर्ट ने छात्रों की तरफ से दायर की गई याचिका को खारिज कर दिया, जिसमें कहा गया था कि काउंसलिंग ना कराई जाए, लेकिन काउंसलिंग कराई जाएगी। छात्र हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि आखिर उन्हें क्यों लगता है कि इस पूरी परीक्षा में धांधली हुई है। क्यों लगता है आपको कि धांधली हुई है?
सर सब कुछ सामने है, कुछ लगने ना लगने की बात ही नहीं है। सारे प्रूफ सामने हैं, सारे बच्चे बाहर हैं और कितने बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, मेरे हाथ में कितने प्रूफ्स अभी प्रेजेंट हैं। कोई ट्वेल्थ में फेल है तो वो NEET में 705 पा रहा है, टॉपर बना बैठा है। कहीं पे एक ही सेंटर में कितने बच्चे फर्स्ट आ रहे हैं और जो नंबरिंग पॉसिबल नहीं है वो मार्कशीट्स रिलीज़ हो रही हैं। सब कुछ सामने है। It is on on government and S C, that is Supreme Court completely कि वो क्या वर्डिक्ट देते हैं, because जो है वो सब कुछ ट्रांसपेरेंट है। And if people try to blindfold themselves in spite of watching these things, then we are actually we are very much we are at the verge where we just can't do anything and we are left with only one option, that is suicide. That is, it is not about me, it is about many chi- children who are uh, actually doing this thing at present, and government is acting blind, they are acting deaf, they are not listening to us at all.
Supreme court की आपने बात की, सुप्रीम कोर्ट ने तो रोक लगाने पर, काउंसलिंग की रोक लगा, रोक लगाने पर इनकार कर दिया है।
सर एक बात बताइए, अगर सुप्रीम कोर्ट ने नेक्स्ट सेशन लगाया है 8 जुलाई का, आज 12 जून है, मुझे ये बताइए अगर इस 20 दिन के उस पूरे चीज़ में कहीं किसी बच्चे को सीट अलॉट हो जाएगी तो, तो क्या सुप्रीम कोर्ट बोलेगा कि उस बच्चे को वापस बुला लो उस मेडिकल कॉलेज से? सुप्रीम कोर्ट को भी कुछ सोच के बोलना चाहिए था। एंड अगर सुप्रीम कोर्ट एंड गवर्नमेंट भी हम लोग के साथ नहीं रहेगी तो फिर हम लोग क्या करेंगे? हम लोग प्रोटेस्ट करेंगे या हम लोग टेररिस्ट बनेंगे? आपको पता है बच्चों का माइंडसेट कुछ ऐसा हो गया है, सब लोग कहते हैं मजाक में ही सही कि जो सुसाइड करना चाहते हैं बॉम्ब्स लगा लो, एनटीए के पास चले जाओ, वहाँ एटलीस्ट साथ में मरो, उनको ही मारो। तो आप क्या चाहते हो, हम लोग टेररिस्ट बन जाएं? जहाँ सुप्रीम कोर्ट बोल रही है government is busy in setting their own things, जो नई गवर्नमेंट आ रही है उसे एटलीस्ट कुछ कहना तो चाहिए था।
सरकार पर लगातार आरोप लगे रहे, लगते रहते हैं कि परीक्षाओं को शुचितापूर्वक नहीं करा पा रहे हैं, सही से परीक्षाएं नहीं हो पा रही। इस बार NEET को लेकर के सवाल उठे, आपके क्या शक हैं?
सर सबसे पहले ये बिहार में पेपर लीक हुआ चार पेपर के पहले, उस पर एप्ली मतलब एफ I R application भी हुआ, लेकिन उसको मानने को एन टी ए तैयार नहीं है, जो साफ साफ प्रूफ है और एन टी ए इसको भी नकार दी है। और दूसरी चीज़ ये है कि ग्रेस मार्किंग की बात हुई है, लगभग पंद्रह सौ तिरसठ बच्चे आप टाइम के टाइम के बदले में आप मार्क्स दे रहे हैं, ये कहाँ का न्याय है? जो बच्चा मेहनत करके पहुँच रहा वहाँ तक उसको मार्क्स नहीं दे रहे हैं, अब हम लेट जा रहे हैं तो हमको मार्क्स मिल रहा, ये कहाँ का न्याय है? सर इस पर कार्रवाई हो। और सुप्रीम कोर्ट जो बोला वो शायद उस ऐसा नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि बहुत बच्चों का भविष्य की बात है ऐसा। सर।
ग्रेस मार्किंग को लेकर के आप सवाल उठा रहे हैं, कुछ और Students भी उनसे बात करते हैं। वैसे क्यों लगता है आपको ऐसा कि आपके साथ गलत हुआ है, NEET परीक्षा शुचितापूर्वक नहीं हुई, सही से नहीं हुई?
सर मैंने मेहनत करके मेरा सर काफ़ी अटेम्प्ट हो चुका है, तो इस अटेम्प्ट में मैंने सर 645 मार्क्स स्कोर किया और इस मार्क्स पे आप इधर देख सकते हैं सर, सारे बच्चों के फ़ोटो लगे हैं, अच्छे अच्छे कॉलेजेस मिलते हैं सर। और इस साल मैं ऐसी जगह पे खड़ा हूँ जहाँ मुझे कोई कॉलेज अलॉट होने के भी चांसेस नहीं है सर। और एनटीए सर, ये national testing agency के नाम पे इनका नाम होना चाहिए नेशनल टी एजेंसी सर, उतना ही इनके लिए पर्याप्त है। और ये जो धांधली हुई है सर, आज से पहले आपने कभी सुना है कि एक भी बच्चा कभी एक मिनट भी सेंटर लेट पहुंचा तो उसके लिए सेंटर खुल गया हो? तो अगर किसी इन्विजिलेटर की गलती है या आपके सेंटर वालों की गलती है तो उसके लिए सब बच्चे सफ़र क्यों करें? आप ग्रेस मार्किंग कहाँ से लेके आ रहे हैं?
यस सर सब बहुत जगह पे जो है पेपर लीक हुआ है, ऐसी मतलब बातें सामने आ रही हैं, तो गवर्नमेंट को इस पे एक्शन लेना चाहिए ना। मतलब अब बच्चे कह रहे हैं कि पेपर लीक हुआ है, जिन Students के पास पेपर पहुंच पहले से पहुंच गया था वो भी कह रहे हैं कि मतलब हमको पेपर पहले से मिला, हमको रटवाया गया, तो इस पे गवर्नमेंट को कुछ एक्शन लेना चाहिए ना।
अगर एक्शन नहीं लिया जाता है तो आप लोग क्या करेंगे? किस तरीके से आप लोग अभी परेशान अपने आप को महसूस कर रहे हैं और विकल्प क्या सोच रहे हैं?
सर Re-Exam तो होनी चाहिए, क्यों मालूम है कि बहुत से Students जो है जो पेपर उन्हें मिल चुका वो पहले से पढ़े हैं। जैसे अभी रिसेंटली केस आया था कि एक गाड़ी में चार Students थे, तो उन जो मतलब लेकर गए थे उनके पास तो सब एडमिट कार्ड थे, तो पुलिस ने जब पकड़े तो उन्होंने चेक किया कि चार एडमिट कार्ड तुम्हारे पास क्यों है, तो इस उसमें से एक Students को पकड़े तो उन्होंने कहा कि हमें एक दिन पहले रात में ही लेकर गए थे, पूरे आंसर पूरे रटवाया गया था। तो अभी वही तो Re-Exam तो चाहिए।
Re-Exam होना चाहिए। Re-Exam नहीं होता है तो आप लोग क्या करेंगे?
ये चीज़ करने मतलब होना चाहिए कि मतलब सरकार को भी सोचना चाहिए ना, क्यों नहीं मतलब होना चाहिए। <clears throat> अगर नहीं होगा तो फिर बच्चे सुसाइड फिर ज़्यादा करेंगे ना, वो चीज़ है।
सुसाइड कर कर लेंगे, आप ये कह रही हैं। हाँ, टीचर भी हमारे साथ में है, लगातार जो मेडिकल की परीक्षा की तैयारी कराते हैं, कानपुर के मशहूर टीचर आशीष श्रीवास्तव जी हैं, हमारे साथ बात करने के लिए। सर ये बताइए कि आ, क्या लगता है जो बच्चों के ग्रीवेंसेज हैं, जो इनकी शिकायतें हैं, कितने हद तक सही मानते हैं आप?
हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है सर। बच्चे ऐसे नहीं बोलेंगे। ये जो बच्चे हैं सब बहुत सिंसियर और बहुत मेहनत करने वाले बच्चे हैं। 600 से ऊपर नंबर लाना सर 720 में से, जहाँ निगेटिव मार्किंग भी हो, आसान कार्य नहीं है। बच्चों ने चार चार पाँच पाँच साल अपनी आंखें फोड़ी हैं, रातें ख़राब करी हैं, तब जाके इतने नंबर पहुँचे हैं वो। एकदम से लास्ट ईयर तक मेरिट 610 और इस बार एकदम से छः सौ अट्ठावन वाले को भी एमबीबीएस सरकारी कॉलेज में मिलने का मुश्किल है। सुप्रीम कोर्ट ने एक्चुअल में एक पीआईएल दाखिल हुई थी एक तारीख को, रिजल्ट आने से पहले, कि पेपर में गड़बड़ी हुई है, तो उसका, उसको रिजेक्ट किया है कि नहीं, लेकिन हाँ एनटीए से जवाब जरूर मांग लिया सुप्रीम कोर्ट ने। अब जो बाकी पीआईएल दाखिल होंगे उसमें सुनवाई दो चार दिन में होने वाली है, तो उसमें हंड्रेड परसेंट हमारी बात सुनी जाएगी। हम सब सबूत दे रहे हैं, एफआईआर दे रहे हैं। क्या आप एफआईआर इस देश में एफआईआर की कॉपी को आप मान्य नहीं करते? वो सबसे बड़ा सबूत होता है भाई। और जो गवाह हैं, जो खड़े होके बोल रहे हैं, जो बच्चे वीडियोस बना रहे हैं, उसमें बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं दिक्कत है। कुछ बच्चों का ये स्टेटमेंट है कि हाँ उनके बगल वाले को पेपर पहले से मिला हुआ था, वो याद कर रहा था उस पेपर को, उन्होंने अपनी आंखों से देखा। तो ये तो एक प्रूफ्स हैं ना। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ रिजल्ट देगी, वरना सर बहुत ख़राब हो जाएगा इस साल। भाई जो बच्चा इतना मेहनत किया है, जिसके घर में मिठाई बैठ गई, उसको पता है कि हाँ इतने नंबर पे हमको मिलना ही मिलना है। पेपर का लेवल भी वही है कि हम लोग कहेंगे भाई हम तो टीचर है ना, हम हर साल जानते हैं कि पेपर का लेवल क्या होता है, हमें पता है पिछले साल कैसा आया था, उससे पिछले साल कैसा आया था, उससे पिछले कैसे साल कैसा आया था। तो पेपर का लेवल लगभग वही था, दो चार नंबर प्लस माइनस हो सकता था, लेकिन 40-50 नंबर प्लस माइनस होना साफ तौर पे दिखा रहा है कहीं ना कहीं बहुत बड़ी गड़बड़ी है।
कई सवाल हैं जिन सवालों के जवाब एनटीए को देना ही चाहिए। अगर इन सवालों के जवाब नहीं मिलते हैं तो संशय लगातार बरकरार रहेगा, सवाल लगातार उठते रहेंगे, क्योंकि सरकार के ऊपर भी लगातार सवाल उठते रहे हैं कि सरकार सही से परीक्षा कराने में, नकलविहीन परीक्षा कराने में कहीं ना कहीं असफल रही है और ये मुद्दा लोकसभा चुनाव में बहुत तेज़ी से काम भी किया है।